Hello friends, welcome to gk kraze. Friends, ये आपका आरआरबी एनटीपीसी और group d exam के लिए चौथा practice test है। रोज की तरह हम इसमें भी 10 करंट अफेयर के सवाल डिस्कस करेंगे, सिर्फ महत्वपूर्ण करंट अफेयर के सवाल, और उसके बाद 20 सवाल जो कि आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में बार बार रिपीट हुए थे उसको डिस्कस करेंगे। वीडियो के अंत तक देखिएगा। चलिए दोस्तों, पहला सवाल देखते हैं। दोस्तों, अभी हाल ही में अनुष्ठित किया गया यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट में मेन सिंगल्स का टाइटल किसने जीता? चलिए बताइए, पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? सही आंसर होगा दोस्तों option A Dominic Thiem. Option A इसका सही आंसर हो जाएगा। और दोस्तों डोमिनिक थीम ये किस देश के टेनिस प्लेयर हैं? सही आंसर होगा दोस्तों ये ऑस्ट्रिया देश के टेनिस प्लेयर हैं डोमिनिक थीम। याद रखिए। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। हमारा दूसरा सवाल है, 2020 का यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब यानी वुमेन सिंगल्स का टाइटल किसने जीता? सही आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी नाओमी ओसाका। और दोस्तों ये किस देश के टेनिस प्लेयर हैं? जापान के। ओके, याद रखिए जापान के हैं नाओमी ओसाका। दोस्तों अगला सवाल देखते हैं, किस राज्य के काले चावल को जीआई टैग मिला है? किस राज्य के दोस्तों? सही आंसर इसका होगा मणिपुर राज्य के। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। दोस्तों अगला सवाल है, 2020 का यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट में किस टेनिस प्लेयर को अयोग्य घोषित किया गया? दोस्तों अनफिट किसको घोषित किया गया? सही आंसर होगा नोवाक जोकोविक को। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। ओके, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य साक्षरता के साक्षरता दर में शीर्ष पर है? चलिए बताइए। सही आंसर होगा दोस्तों हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार केरला राज्य साक्षरता में शीर्ष पर है। अगला सवाल काफी महत्वपूर्ण है, 2020 का इंदिरा गांधी पीस प्राइज से किसे सम्मानित किया गया? चलिए आप लोगों को पता होगा, बताइए पहले कमेंट बॉक्स में बताइए, ऑप्शन ए होगा या बी होगा या सी होगा या डी होगा। दोस्तों इसका सी आंसर हो जाएगा option C David Attenborough. Option C इसका सी आंसर होगा। इनको इंदिरा गांधी पीस प्राइज से सम्मानित किया गया। और ये सवाल काफी महत्वपूर्ण है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया, यानी इंटरनेशनल लिटरेसी डे कब मनाया गया? दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन ए 8 सितंबर को। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों अगला सवाल है, हाल ही में किसे ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन का अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? सही आंसर होगा दोस्तों इसका अनिल जैन जी को। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, याद रखिए अनिल जैन। दोस्तों अगला सवाल है, हाल ही में the Commonwealth of cricket नामक पुस्तक किसने लिखा? इसका सही आंसर होगा दोस्तों रामचंद्र गुहा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। इन्होंने इस पुस्तक को लिखा है, नाम को याद रखिए, काफी महत्वपूर्ण पुस्तक है। अगला सवाल है, हाल ही में किसने F one Italian Grand Prix 2020 जीत लिया है? सही आंसर इसका क्या होगा? सही आंसर होगा दोस्तों पीरा गैसल। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। याद दोस्तों आपके रेलवे के एग्जाम में करंट अफेयर के जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछे जाते हैं सारे टॉपिक का आपको फ्री में पीडीएफ मिल जाएगा। साथ साथ दोस्तों एनटीपीसी ग्रुप डी के जो पिछले साल सब पूछे गए थे लगभग 200 या 300 शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर भी आपको फ्री में मिल जाएगा। हमारा एप्लीकेशन आप डाउनलोड कीजिए, gk kraze एप्लीकेशन, जिसका लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उसको प्ले स्टोर में भी डाउनलोड कर सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि आपको इंग्लिश में भी मिलेगा, हिंदी में भी मिलेगा, सभी आंसर के आपको मिल जाएगा। तुरंत जाइए डाउनलोड कीजिए। तो दोस्तों अब चलिए 2018 और 19 में जो रेलवे के एग्जाम सब हुए थे उसी में पूछे गए कुछ सवाल डिस्कस करते हैं। Who is the who is regarded as the guardian of public finance, यानी किसे सार्वजनिक वित्त के संरक्षक के रूप में माना जाता है। दोस्तों इसका सही आंसर होगा फाइनेंस मिनिस्टर, यानी वित्त मंत्री को। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। दोस्तों हमारा अगला सवाल है रेल संरक्षा आयुक्त यानी the commissioner of rail safety is under the administrative control of what, यानी दोस्तों ये किस प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन आता है, क्या रेल संरक्षा आयुक्त। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ministry of civil aviation. Option A इसका सही आंसर होगा। काफी महत्वपूर्ण सवाल है, इसको याद रखिए। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल काफी आसान है। द जज of Supreme Court hold office until they attain the age of what, यानी दोस्तों उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश कार्यरत रहते हैं, यानी दोस्तों उनका निम्न आयु तक कितना है। सही आंसर होगा वो 65 ईयर तक। ओके, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है साइंस से कि लाल रक्त सेल्स यानी रेड ब्लड सेल्स ये कहाँ बनते हैं। सही आंसर होगा दोस्तों ये बोन मेरो में बनते हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है the slogan of liberty fraternity and equality was raised in the, यानी दोस्तों स्वतंत्रता, भ्रातृत्व एवं समानता का नारा निम्न में से किस रिवॉल्यूशन में उठाया गया था। इसका सही आंसर होगा दोस्तों फ्रेंच रिवॉल्यूशन में। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है the capital of Harshavardhana was, यानी दोस्तों हर्षवर्धन का राजधानी कहाँ थी। सही आंसर इसका होगा दोस्तों कनौज में। ये सवाल बार बार आपके एग्जाम में रिपीट होता है, खास करके रेलवे के एग्जाम में, इसको याद रखिए, कनौज में। ओके दोस्तों अगला सवाल है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जो इजराइल गए थे। सही आंसर होगा दोस्तों हमारे नरेंद्र मोदी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। Who was the first prime minister to visit Israel. अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल काफी महत्वपूर्ण है। Which of the following railway routes was first electrified, निम्न में से कौन से रेलवे लाइन खंड का विद्युतीकरण पहले किया गया था। दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा मुंबई पुणे, यानी दोस्तों मुंबई पुणे का जो रेलवे रूट्स को पहली बार सबसे पहले इलेक्ट्रीफाइड यानी विद्युतीकरण किया गया था। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
दोस्तों अगला सवाल है, who was the last governor general of free India, यानी स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? सही आंसर होगा दोस्तों राजगोपालचारी, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों अगला सवाल देखते हैं, first Indian to win an international medal in skiing, सही आंसर इसका क्या होगा? यानी दोस्तों हिंदी में इसको समझिए, स्कीइंग में अंतर्राष्ट्रीय पदक जीतने वाला प्रथम भारतीय कौन है? आंचल ठाकुर, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं, सवाल पूछा गया था आपके रेलवे के एग्जाम में कि हेलमंड प्रोविंस ये अफगानिस्तान का है, ये किसके लिए फेमस है? अफगानिस्तान का हेलमंड प्रांत निम्न में से किसका उपज के लिए प्रसिद्ध है? सही आंसर होगा दोस्तों अफीम का, यानी ओपियम इसका सही आंसर होगा। ओके, याद रखिए। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, अगला सवाल है which of the following sugars is present in milk, यानी दोस्तों दूध में कौन सा चीनी मौजूद होता है? सही आंसर होगा दोस्तों लैक्टोज, याद रखिए। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, अगला सवाल है सिलिकॉन इज कॉमनली यूज, यानी दोस्तों सिलिकॉन आमतौर पर किसमें प्रयुक्त किया जाता है? सही आंसर होगा दोस्तों अर्धचालक यानी सेमीकंडक्टर में इसका इस्तेमाल किया जाता है, याद रखिए। दोस्तों अगला सवाल देखते हैं, द रैन उत्सव, ओके यानी रण उत्सव ये कहाँ मनाया जाता है, किस राज्य में मनाया जाता है? गुजरात इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है रॉ का फुल फॉर्म क्या है, यानी आर ए डब्ल्यू इसका पूरा नाम क्या है? Research and analysis wing, option B इसका सही आंसर होगा। ओके, चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल है what is the main function of white blood corpuscles, इसका सही आंसर होगा संक्रमण रोकना यानी कॉम्बैट इन्फेक्शन, सफेद रक्त का मुख्य कार्य होता है।
gk kraze एप्लीकेशन को तुरंत डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे एनटीपीसी और group d exam के लिए सबसे बेस्ट कंटेंट मिलेगा, क्योंकि।